Hi guys, how are you? Hope you all are doing great. तो वीडियो के टाइटल पढ़ के आपको पता चल गया होगा कि आज मैं मेरे भैया की Reception Party जो कि गांव में हुआ था उसकी वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। और ये जो आर्ट आप देख रहे हो ना वॉल पे, ये मेरे पापा बनाए हैं क्योंकि उड़िया घर में शादी ब्याह में इस तरीके के लिखा जाता है। और अगर लड़के वालों की तरफ उनके घर में लिखना है तो लड़का का नाम पहले लिखा जाता है और उसके बाद लड़की का नाम, मतलब जितना जैसे कि मेरे भैया का नाम वेट्स मेरी भाभी का नाम, और इस तरीके के लड़की वालों के घर पे भी लिखा जाता है। तो वहाँ पर पहले लड़की का नाम लिखा जाएगा, मतलब पहले मेरी भाभी का नाम लिखा जाएगा, उसके बाद मेरे भैया का नाम, तो इस तरीके से लिखा जाता है। और पापा ये सब बनाए थे, वो काफ़ी अच्छा उनका आर्ट है। और पापा मेरे जितने भी चाचा जी का शादी हुआ है उन उनकी शादी में भी पापा ही लिखते हैं क्योंकि वो बहुत अच्छा बनाते हैं। तो मैं अभी आप लोगों के साथ ना बिफोर आफ्टर वाली वीडियो शेयर करूँगी। ये दिन में कैसे हमारे डेकोरेशन दिख रहा था और रात में कैसा डेकोरेशन दिख रहा था वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अभी। और ये ना पूरा रास्ता से, मतलब जो गांव में होता है ना मेन रोड से हमारा घर तक, मेन रोड यानी कि गांव में जो छोटी-छोटी रोड होती है उस रोड से हमारे घर तक का ये पूरा लंबा रास्ता है। जो ये रास्ता भी हमारा ही, मतलब हमारे फैमिली का, तो हमने इसको पूरा डेकोरेट करवाया था हमारे रास्ते से हमारे घर तक। और ऑनेस्टली सच बताती हूँ, मतलब इस तरीके का डेकोरेशन गांव में मैंने अभी तक नहीं देखा था। So special thanks to them जिन लोगों ने इतना अच्छा इसको डेकोरेट किया था। मतलब हमें पता ही नहीं था कि इतना अच्छा डेकोरेशन करेंगे वो। जितने भी रिलेटिव्स आए थे सबने खूब तारीफ़ की कि बहुत अच्छा डेकोरेशन हुआ है। और मतलब गांव में इतना अच्छा डेकोरेशन सबने, मैं खुद नहीं बोल रही हूँ, मतलब सबने बोला कि गांव में इतना अच्छा डेकोरेशन हमने पहली बार देखा है। मेरे जो जितने भी मौसी लोग हैं, जितने भी हमारे रिलेटिव्स हैं, सबने बोला कि इस, इस बार ना डेकोरेशन बहुत अच्छा हुआ है। मतलब मेरी जो जितना भी हमारे घर में जितना भी शादियाँ हुआ था, सबसे ज़्यादा अच्छा डेकोरेशन इस बार हुआ था। मतलब टाउन में तो ये नॉर्मल ही है। तो मेरी जो भाभी के वहाँ भी डेकोरेशन शादी वाले दिन हुआ था ना, वो काफ़ी अच्छा था, पूरा मस्त था डेकोरेशन, मतलब इतना अच्छा था। जगह भी बहुत स्पेसियस था, बहुत अच्छा था। पर उसका मैंने ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि शादी में तो आपको पता है वो थोड़ा सा स्टाइल मारने के लिए हैवी हैवी लहंगा पहन के, उसमें ऊंचा लंबा हील पहन के, फिर उस पर जो बारात में जो बाराती डांस धूम करके, फिर वहाँ जाके पहुँचने के बाद पूरा मैं टायर्ड हो गई थी। और दिन में भी शादी था तो इसीलिए हमें पूरा सुबह उठ के जाना पड़ा और लौटते लौटते हमें करीब उसके अगले दिन भोर हम लौटे, यानी कि मतलब आज हम निकले, रात वहाँ पर शादी में मतलब शादी ऐसा करके वहाँ पर टाइम हो गया। हम जब लौटे तो उसके अगले दिन सुबह होने से दो तीन घंटे पहले ही हम आके घर पे पहुँचे। तो काफ़ी थक गए थे, इसलिए मैंने उसका ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाया, पर जितना भी वो डेकोरेशन का मैं बनाई हूँ हाँ उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगी। वो आ, मेरी भाई की मैरिज वाले वीडियो में है, आप देख सकते हो। तो ये आफ्टर वाले वीडियो है, वो बिफोर वाला वीडियो था, ये आफ्टर वाला है। ये शाम के वक्त का है, जब आ, शाम के वक्त फंक्शन रखा गया था और शाम के वक्त पार्टी पार्टी था, तो सब लोग गांव से आ रहे थे खाना खाने, तो इसीलिए लोग यहाँ से जा रहे हैं। ये एंट्रेंस दिन में कुछ उस तरीके का दिख रहा था और रात में कुछ ऐसा दिख रहा है। स्टार्टिंग में गणेश जी हैं और ये वाला वीडियो मेरे मामा जी के बेटे ने शूट किया है। मैंने उसको पकड़ा के मैं खुद यहाँ वहाँ घूम रही थी, मैं उसको पकड़ा दी थी कि थोड़ा सा मेरा वीडियो बना दे प्लीज़, क्योंकि लोग आते जाते रहते हैं, थोड़ा सा ऑकवर्ड फील होता है, तो इसलिए वो बना रहा था वीडियो। स्टार्टिंग में गणेश जी हैं और जैसे कि मैंने आपको दिन में दिखाया था ऐसा ही कुछ था, बस थोड़ा बहुत कुछ काम हुआ था, क्योंकि तब भी जब मैं वीडियो बना रही थी तब भी आ, उनके लोग काम कर रहे थे, मतलब डेकोरेट करने के लिए जिनको दिया गया था उनके लोग काम कर रहे थे। और यहाँ पर मेरे दोनों बहनें वो अपने फ़ोटो सेशन में लगे हैं। और अगर आपने यहाँ तक मेरा वीडियो देख लिया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि दिन में जो जो आपने देखा था ना, रात को वैसा नहीं है। रात को बहुत कुछ चेंजेस हुआ है जो मैं आपको इसके आगे दिखाऊंगी। झूठ नहीं बोल रही हूँ, वीडियो देखने के लिए सच बता रही हूँ, आगे है सच में बहुत कुछ। यहाँ पर मैं चाह रही थी कि आपको मैं पूरा वीडियो ओरिजिनल वाला दिखा सकूँ, मतलब जैसे है वॉइस ओवर ना करके, पर यहाँ पर पीछे बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा था, क्योंकि इस समय सब लोग आ आ रहे थे, जा रहे थे, खाना पीना सब चल रहा था, तो म्यूज़िक चल रहा था और म्यूज़िक की वजह से वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आ जाता, तो इसलिए मुझे वॉइस ओवर करना पड़ा। और यहाँ पर बीच बीच में भाई और भाभी की फ़ोटो भी इस तरीके से रखा गया है। ये उनका ring ceremony वाला फ़ोटो है। जिन्होंने ring ceremony वाला वीडियो देखा होगा उनको पता होगा, और जिन्होंने नहीं देखा है उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हो।
ये लास्ट में भी गणेश जी का फ़ोटो है, गणेश जी का मूर्ति है, फ़ोटो नहीं सॉरी। और यहाँ पर गेस्ट बैठे हैं और यहाँ पर यह सबसे अच्छा वाला चीज़ बताइए क्या, ये ये नहीं, ये है <laughs> ये है सेल्फी पॉइंट। जो लोग सेल्फी लेना चाहते हैं या फिर फ़ोटो खिंचाना चाहते हैं वो यहाँ खींच सकते हैं। दिन में ये नहीं था ना, ये दिन में नहीं था, ये रात को बनाए हैं। मतलब जब मैं आप दिन में वीडियो बना रही थी उसी दिन ही वो लोग नहीं बनाते तब तक, पर शाम होते ही ये बना दिए थे। मतलब बहुत फास्ट काम कर रहे थे। और यहाँ पे भी साइड में सब गेस्ट बैठे हैं और यहाँ पर स्टेज बना था और उस तरफ खाने के लिए आ, किया गया था सुविधा, और ऊपर भी खाने के लिए किया गया था, ऊपर यानी कि छत के ऊपर भी खाने के लिए बुफे सिस्टम किया गया था। तो यहाँ पर भाई भाभी स्टेज के ऊपर और ये रही मैं। और यहाँ पे मेरी जो भैया है जो वीडियो बना रहे थे वो बोले कि अब बहुत हो गया, अपना कैमरा लो, अभी मुझे और नहीं बनाना। तो पार्टी यहाँ पर ख़त्म हुआ। और अगले दिन पूजा था, पूजा यानी कि एक शादी के बाद एक पूजा होता है, तो वो वाला पूजा हो रहा था, यज्ञ हो रहा था। और यहाँ पर सब अभी उन्हें गिफ्ट्स देंगे। ये सबसे वाला इंटरेस्टिंग वाला पार्ट है। उन्हें यानी कि भाई को कुछ नहीं देंगे कोई भी, सो सैड। भाभी को सब देंगे, यानी कि हमारे यहाँ में यहाँ एक रस्म होता है जिसमें सब जो बड़े होते हैं उनसे वो लोग सोना देते हैं या फिर चांदी देते हैं या फिर पैसा, वो सब देते हैं। मतलब जो नई नवेली दुल्हन होती है उनको दिया जाता है। तो सब भाभी को देंगे, भैया को कुछ नहीं देंगे। और छोटे उनको कुछ नहीं देते, मतलब जो उनसे छोटे होते हैं वो उनको कुछ गिफ्ट्स नहीं देते। तो यहाँ पर मेरी मौसी उनको पहना रही है अंगूठी, और बाकी सब भी जो सोना लाए होंगे वो सब पहनाएंगे। और यहाँ पर सब नीचे है और कोई कोई पैसे भी दे रहे थे। तो जो हाँ मैं बोल रही थी ना, जो छोटे होते हैं उनसे वो लोग कुछ नहीं देते, वो वो लोगों के लिए वो एक आ, मतलब अच्छा सुविधा नहीं दे सकते। पर हम जो उनसे थोड़े थोड़े छोटे थे, हम सब तो भाई भाभी से छोटे हैं, तो हमने बस उनकी खुशी के लिए थोड़ा बहुत कुछ दे दिया था। और हम सब ने भी मिल के ना सबसे कुछ ना कुछ लूटा था, मतलब सबसे हमने पैसा लूटा था। मतलब जैसे कि मेरी मम्मी पापा कुछ गिफ्ट देना चाहते हैं तो मम्मी पापा दोनों मिलके एक ही देते हैं। पर हमने उस दिन क्या किया, मम्मी ने कुछ गिफ्ट दे दिया तो फिर पापा से जाके मांग के कुछ पैसे लाए कि आप भी दो गिफ्ट, और चाचा से ऐसे करके बहुत सारे पैसे हमने ऐसे इनकम कर लिया उस दिन। मतलब भाभी के लिए हमने इनकम कर लिया। भाभी तो नहीं, <laughs> भाभी थोड़ी मांगेंगी। तो उनके लिए हमने सब ये इनकम किया। तो मैं चाह रही थी कि ये वीडियो मैं आप लोगों को आप बिना वॉइस ओवर के दूँ, पर आपको पता है हमारे घर में इतने लोग हैं हमेशा थोड़ा बहुत हल्ला हुल्ला चिल्ला चिल्ली मचती रहती। तो मैंने सोचा कि अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैंने वॉइस ओवर कर दिया। So thank you for watching. Please subscribe my channel, press the bell icon and hit the like button. Thank you.